गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं, जैसे कि आपको पता है MS Excel हमारा चल रहा है, तो MS Excel start कैसे करते हैं वो हम देख लेते हैं। तो देखिए स्टार्ट बटन से ओपन कर सकते हैं, या फिर आप देखिए नीचे आपको जो है टास्क बार में एक आइकॉन दिख रहा है, ये बार बार मैं चीज़ें बताता हूँ, आपको पता चल गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो है MS Excel की Window डिस्प्ले होगी, यानी कि देखिए आपके सामने जो है, सामने जो स्टार्ट पेज है वो दिख रहा है। स्टार्ट पेज में आपको देखिए न्यू में जाना, न्यू में जाकर ब्लैंक वर्कबुक में जाना है, आपके सामने ब्लैंक वर्कबुक नज़र आ जाएगी। बाकी सारी चीज़ें मैंने यहाँ डिक्लेयर मतलब आपको जो है डिस्क्राइब कर चुका हूँ, आपको पता चल गई होगी, ठीक है, सारी जो इन्वायरमेंट जो रहता है इसके संबंध में। इसके बाद हम इंसर्ट में गए थे, इंसर्ट में हमने जो इलस्ट्रेशन वाला है जो चीज़ें हैं वो कंप्लीट रूप से यहाँ देखे थे। ये सारी चीज़ें हमारी एम एस वर्ड में भी देखने को मिली थी। तो आप देख सकते हैं इनमें आपको कंप्लीट रूप से जो है जो आपका से मतलब जो भी आपको डिज़ाइन से रिलेटेड मटेरियल होता है, हालांकि ज़रूरत कम होती है MS Excel में, पर हम यहाँ पे इनका यूज़ कर सकते हैं। अब हम देखिए आज का जो टॉपिक है हमारा उसके संबंध में हम देखें तो यहाँ देखिए हमको जो है Pivot Table देखने को आएगा। Pivot Table के बारे में देखेंगे, जिसके संबंध में देखिए आपको रिकमेंडेड भी मिलेगा और आपको Pivot Table जो है हमारे अनुसार यानी कस्टम साइज पे भी देखने को मिलेगा, हमारी इच्छा अनुसार हम बना सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको देखने को मिलेगी जो Chart है, Chart यानी कि जो ग्राफिकल वे होता है, यानी कि एक डाटा होता है, डाटा को हम एक प्रकार से चित्र के फॉर्म में दर्शा देते हैं, यानी कि या तो आप इमारत के फॉर्म में दर्शाइए या फिर ग्राफ के फॉर्म में दर्शाइए, या अलग अलग चीज़ें आपको देखने को यहाँ पे मिलेगी। तो ये कहलाता है Chart. Chart दो प्रकार से बनता है, एक तो रिकमेंडेड यानी कि बना बनाया जो रहता है, एक यानी कि सजेशन देता है, वो Excel हमको जो है डाटा के अनुसार यहाँ पे जो है फॉर्मेट अवेलेबल कराता है। दूसरी चीज़ हमको विभिन्न प्रकार के Chart के ऑप्शन नज़र आते हैं। तो आपको जब एग्जाम में आएगा तो एग्जाम में आएगा तो आप सभी प्रकार के Chart का नाम आपको पता होना चाहिए और किसी एक Chart के अनुसार आपको जो है पूरी चीज़ें बनाते बनना चाहिए, यानी Chart को क्रिएट करते बनना चाहिए, उसमें सारी चीज़ें मैनेज करते बनना चाहिए। तो ये दोनों चीज़ हम देखेंगे। उसके बाद देखिए आपको इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हो जाती है यहाँ पे, बाकी चीज़ें तो आपके इसी से रिलेटेड है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हम देखिए यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स, तो टेक्स्ट बॉक्स से रिलेटेड ये सारी चीज़ें हम एम एस वर्ड में देख चुके हैं, यहाँ पे हम नहीं देखेंगे। सिम्बॉल से रिलेटेड भी आपको देखिए जहाँ एम एस वर्ड में बात करें तो यहाँ देखिए इक्वेशन और सिम्बॉल ये सारी चीज़ आपको काम आती थी, तो ये सारी चीज़ वहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे Pivot Table. Table आप समझ सकते हो नॉर्मल, जैसे मान लीजिए हमने बहुत सारा डाटा बनाया, डाटा मतलब होता है एक प्रकार से हमारा जो रॉ मटेरियल होता है जिस पे हम कैलकुलेशन करते हैं, तो वो कंप्लीट रूप से क्या कहलाता है, आपका डाटा कहलाता है। डाटा को प्रोसेस करने के बाद हम क्या करते हैं, उसको इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हैं। तो इनको हम एक प्रकार से जो बहुत बड़ा डाटा होता है, बहुत बड़े डाटा को एक छोटे जगह में, छोटे जगह में अच्छे से फिल्टरिंग फॉर्म में और अलग-अलग प्रकार से फॉर्मूले के फॉर्म में भी हम उनको क्या कर सकते हैं, शो कर सकते हैं, या फिर हमारे डाटा को हम छान सकते हैं। किसके माध्यम से, Pivot Table के माध्यम से। तो इसी के बारे में हम पढ़ने वाले। इसके लिए एक डाटा तैयार करना पड़ता है। डाटा मतलब होता है एक टेबल के फॉर्म में जो डाटा होता है उसको तैयार करना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे हम जो है पहले से बना बनाया एक डाटा है उसको एक ओपन कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए मेरे पास में Pivot Table की एक्सरसाइज सीट यहाँ नज़र आ रही। जैसे मैं इसको ओपन करूंगा तो आप देखिए इस प्रकार का कोई डाटा क्रिएट कर सकते हैं अपने कंप्यूटर लैपटॉप में। देखिए एम्प्लॉय के नाम या फिर आप स्टूडेंट का नाम लिख सकते हो। देखिए आइटम सोल्ड बाय हिम मतलब उनके द्वारा कौन कौन से आइटम सोल्ड किए गए हैं, यानी कि बेचे गए हैं। देखिए जो है, देखिए यहाँ पे कौन कौन से आइटम है, जैसे सैमसंग की टीवी है, वो विभिन्न प्रकार के जो प्रोडक्ट है उनके आप नाम लिख सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको क्या देखने को मिलती है, यहाँ क्वांटिटी क्वांटिटी ऑफ द ऑफ जो आइटम सोल्ड है उसके बारे में लिखा है, यानी कि जो जैसे लेनोवो लैपटॉप है वो 80 बेचे गए हैं। अब कब बेचे गए हैं उसकी ऑर्डर डेट भी लिखी है, यानी कि डेट की जो जो है डेट का फॉर्म कैसे लिखा गया है, जिस दिन उसका ऑर्डर किया गया था। तो ये सारी चीज़ हमने यहाँ पे देखे हैं। जैसे हमारे पास में बहुत बड़ी लिस्ट है, बहुत बड़ी लिस्ट यानी कि देखिए 44 आपको जो यहाँ पे रिकॉर्ड दिख रहा है, 44 रिकॉर्ड, रिकॉर्ड का मतलब क्या होता है, देखिए एक जो कंप्लीट है वो आपकी रो कहलाती है, ये सॉरी ये वाली जो है आड़ी वाली रो कहलाती है, ऊपर वाला कॉलम कहलाता है। कॉलम और रो मिलाकर क्या बनते हैं, एक सेल बनते हैं। और सेल देखिए, सेल एक प्रकार की फील्ड कहलाती है, और एक से अधिक फील्ड अब जब यहाँ एक साथ मिल जाए, मतलब एक रो कंप्लीट रूप से क्या कहलाएगी, एक रिकॉर्ड कहलाएगी, टेबल के फॉर्म में अगर बात करें तो। तो यहाँ देखिए एक रिकॉर्ड जो होता है, देखिए कंप्लीट रूप से देखें तो ये रिकॉर्ड मिलाकर देखिए हम देख सकते हैं 44 रिकॉर्ड हमको इस सीट में नजर आ रहा है। तो ये जो कंप्लीट हम देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे ही हम इसको सेलेक्ट करेंगे तो हम एक प्रकार से देखें तो जो बनी बनाई यानी कि रिकमेंड किया जाएगा, देखिए पूरा कंप्लीट सीट आप यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए, रेंज हम इसे बोलते हैं, सेल की रेंज आप सेलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ आप जाएंगे इंसर्ट में, इंसर्ट में जाएंगे, सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है Pivot Table. जबकि बात करें Pivot Table की तो ये हमारे अनुसार होना है, यानी कि कस्टमाइज हम कर सकते हैं, हमारी इच्छा अनुसार हम बना सकते हैं। पर रिकमेंडेड जो टेबल होता है Pivot Table, वो क्या करता है उसकी इच्छा अनुसार, यानी कि इस टेबल के अंतर्गत कैसा Pivot Table बनेगा उसको दर्शाने का काम होता है यहाँ पर रिकमेंडेड Pivot Table में। क्लिक करें इसको, इंसर्ट में गए, कहाँ जाना है, टेबल वाले सेक्शन में जाना है, यानी ग्रुप में जाना है, और वहाँ जाकर आपको रिकमेंडेड Pivot Table पर क्लिक करना है। तो देखिए इस प्रकार का आपको Pivot Table बना बनाया नजर आएगा, या फिर आप इस प्रकार का बना सकते हो। दोनों चीज़ आप देख सकते हैं। देखिए दो टेबल उसने बनाकर दिया यहाँ पे Pivot Table, तो आप इनमें से किसी को भी यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। ठीक है, जैसे हमने क्लिक करे तो देखिए यहाँ पे आपको जो है क्या दिख रहा है, रो लेवल में आपको दिख रहा है। देखिए यहाँ पे रो लेवल में क्या दिख रहा है, जो प्रोडक्ट के आइटम है वो देखिए सभी सेलेक्टेड दिख रहा है। सेलेक्टेड मतलब देखिए जो आइटम हमको शो कराना वो दिख रहा है। जैसे उदाहरण के तौर पर हमको लेनोवो लैपटॉप नहीं शो कराना है तो यहाँ पे उसको अनटिक कर दीजिए, यानी टिक मार्क उसका हटा दीजिए। और यहाँ देखिए आपको लेनोवो लैपटॉप, और यहाँ देखिए सम लिखा, सम लिखा है। सम का मतलब आपको पता होगा, सम मतलब होता है कंप्लीट रूप से जोड़ना, यानी कि जितनी भी जो फील्ड, जितने भी आइटम है उनको कंप्लीट रूप से उनका जोड़ना, यानी कि टोटल करना, उसको क्या बोला जाता है सम। और जितनी भी क्वांटिटी है उनको यहाँ पर टोटल किया गया है। जैसे एल जी जो रेफ्रिजरेटर है उसकी टोटल संख्या सोल्ड की गई कितनी, यहाँ पे दिख रहा है 278। उसके बाद ओप्पो जो स्मार्टफोन है वो सोल्ड किया गया कितना, 716। फिलिप्स के स्पीकर सोल्ड किए गए तीन सौ पंचानवे और सैमसंग टीवी 10। इसके अलावा अगर हम बात करें किसकी, लेनोवो की, तो लेनोवो हमको देखने को मिलेगा 722। तो देखिए कंप्लीट रूप से आपको टोटल दिख रहा है। तो ये तो बना बनाया होगा। इससे में इसमें भी हम एडिटिंग कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ आप नेम सेलेक्ट करोगे तो नेम भी आ जाएगा। देखिए जो लेनोवो लैपटॉप है वो किस किस के द्वारा यहाँ पे बेचा गया, देखिए नाम आ गया यहाँ पे, पर ये अव्यवस्थित टाइप से नाम आ रहा है। इस प्रकार से समझने में तो प्रॉब्लम हो जाएगी।
तो यहाँ देखिए, यहाँ जो है ऑर्डर डेट भी हमको नज़र आ जाएगी। ऑर्डर डेट भी देखिए ईयर फॉर्म में दिख रही, और यहाँ पे हमको ये जो है ये भी हम अनसेलेक्ट कर सकते हैं, क्वार्टर क्वार्टर्स और जो ईयर्स होता है इन दोनों को अनसेलेक्ट करें तो यहाँ पे देखिए ओनली हमको मंथ दिख रहा है, तो किस मंथ में कौन सा ऑर्डर किया गया है। अब ये बना बनाया आ रहा है, जबकि हम यहाँ देखें तो हमको एक जो Pivot Table है वो हमारी इच्छा अनुसार भी बनाकर मिलता है, तो हम उसी में काम करेंगे। तो आप समझ गए होंगे Pivot Table, Pivot Table कौन सा होता है। जैसे ये वाली जो सीट दी है, इस सीट में किस प्रकार का Pivot Table बनेगा। Pivot Table का मतलब क्या होता है, बहुत बड़ी डेटा रेंज में से हमारे अनुसार जो है इच्छा अनुसार हम डाटा को क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, देख सकते हैं, उसको क्या बोला जाता है, Pivot Table के माध्यम से हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो रिकमेंडेड मतलब होता है Excel में जिस प्रकार का, देखिए इस डाटा में किस प्रकार का Pivot Table बनेगा वो बताने का काम करता है रिकमेंडेड Pivot Table. और हमारी इच्छा अनुसार हमको जो बनाना है वो कहलाता है यहाँ पे कौन सा, Pivot Table. तो चलिए यहाँ इस रेंज को सिलेक्ट कर लें और अब जाएंगे हम कहाँ पे, इस Pivot Table में। पहला ऑप्शन Pivot Table में जैसे जाएंगे तो एक डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित होगा। डायलॉग बॉक्स में आप देखिए क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा, देखिए यहाँ पे सेलेक्ट आ टेबल रेंज, तो टेबल की जो भी रेंज होगी उसको आप सेलेक्ट करना है। तो हम देखिए ऑलरेडी सेलेक्ट कर चुके हैं। तो देखिए आपको सीट वन के अंतर्गत जो भी सेल एड्रेस है उनकी कंप्लीट रूप से यहाँ रेंज दे दी गई है सेलेक्ट। अगर नहीं रहती तो हम कैसे सेलेक्ट करते हैं, ये देखिए आपको आप एरो बटन दी है, आप एरो बटन से आप जाकर यहाँ ड्रैग करेंगे कंप्लीट रूप से और उसके बाद आप सेलेक्ट हो जाओगे। तो यहाँ से देखिए इस एरो बटन पर जाकर आप वापस डायलॉग बॉक्स में जा सकते हैं। दूसरी चीज़ अगर बात करें, इस सीट में डाटा नहीं है, दूसरी अदर सीट में डाटा है, तो आप एक्सटर्नल ऐसे कर सकते हो और सेलेक्ट कनेक्शन जो भी है आप इससे दूसरा जो सीट है, दूसरी सीट या दूसरी बुक से आप डाटा ला सकते हो। हालांकि हम ऐसा नहीं करेंगे, हम इसी सीट का डाटा को आसानी से यहाँ पे बनाना देखेंगे। उसके बाद नीचे और कुछ ऑप्शन दिए हैं देखिए, और डेटा मॉडल भी दिया है, तो ये हमारे काम का नहीं। नीचे देखिए जो Pivot Table है वो कहाँ पे आपको प्लेस करना है, यानी कि जब Pivot Table बनकर आएगा तो आप इसी सीट में कर सकते हो, नई सीट में कर सकते हो, ठीक है, या फिर कोई वर्क सीट में जो भी है, मतलब एग्जिस्टिंग वर्क सीट, मतलब जो वर्क सीट है जिसमें हम काम कर रहे हैं टेबल के रूप में उसी में ला सकते हो। दूसरी अगर बात करें न्यू वर्कशीट, तो न्यू वर्कशीट यानी कि नई एक वर्कशीट बनाकर देगा वो इस ऑप्शन से। तो बाय डिफॉल्ट यही सेलेक्ट सेलेक्ट है, तो हम इसी में काम करेंगे, किसमें, न्यू वर्कशीट में, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, ओके। ओके जैसे ही करोगे आप तो आपके सामने देखिए यहाँ पे सीट वन में हमने हमारा डाटा था, जबकि सीट थ्री में हमारा जो है खाली Pivot Table यहाँ नज़र आ रहा है। तो खाली Pivot Table में हमको करना क्या है, आपको देखिए यहाँ पे जो है देखिए नेविगेटर नेविगेशन या फिर हम देखें तो ये देखिए आपको नोट जो एरिया है आप साइड बार देख सकते हैं, ठीक है। तो साइड बार में आपको देखिए फील्ड के नाम दिख रहा है। फील्ड के नाम क्या क्या थे, जैसे देखिए आपको उदाहरण के रूप में नेम ऑफ एम्प्लॉय है, आइटम सोल्ड बाय हिम, तो इस प्रकार के जो नाम है आपको कहाँ दिख रहा है, ऊपर। तो ऊपर आपको देखिए सबसे पहले आपको नेम शो कराना है, देखिए नेम शो होगा पूरी रो लेवल में। उसके बाद अगर देखें तो यहाँ देखिए आइटम सोल्ड बाय हिम, देखिए अमन के द्वारा ओप्पो स्मार्टफोन, अमित के द्वारा ओप्पो स्मार्टफोन, अनिल के द्वारा लेनोवो लैपटॉप, इस प्रकार से यहाँ नजर आ रहा है। हम क्वांटिटी भी अगर दे देते हैं तो क्वांटिटी देखिए उनके सामने क्वांटिटी भी नजर आ रही है। उसके बाद ऑर्डर डेट भी अगर दे देते हैं तो ऑर्डर डेट भी आ गई, इनको अनसेलेक्ट कर दो नीचे वाले को। पर यहाँ आपको आसानी से समझ में आ रहा है क्या, नहीं आ रहा। तो हम क्या करेंगे, इन सभी में से देखिए बाय डिफ़ॉल्ट जो भी हम सेलेक्ट करते हैं वो किसमें आते हैं, नीचे आप देखो यहाँ पे ध्यान से रो में आते हैं। देखिए यहाँ देखिए, ये देखिए रो में आपके सारे आ गए हैं। दूसरी चीज़ कॉलम भी होती है और कुछ फिल्टर्स भी होते हैं। तो फिल्टर आपको पता होगा, फिल्टर मतलब बहुत बड़े डाटा में से कुछ चीज़ों को छानना, यानी कि हमारी इच्छा अनुसार हम उसको देख सकते हैं। जैसे बहुत सारे एम्प्लॉई या बहुत सारे स्टूडेंट्स के नाम है, हम चाहते हैं कुछ सिलेक्टेड जो स्टूडेंट हैं उनके नाम वहाँ पे रिकॉर्ड उनका उससे रिलेटेड देखें, तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, फिल्टर लगा देंगे। तो चलिए यहाँ पे हम फिल्टर लगाते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमको सभी लोगों के नाम नहीं देखना है, तो हम जो नेम वाला बॉक्स है यानी कि नेम वाली जो फील्ड है उसको पकड़ेंगे। पकड़ेंगे मतलब माउस से आपको पकड़ना है और कहाँ लाकर छोड़ना है, फिल्टर वाले बॉक्स में लाकर छोड़ना है। तो आप देखिए ऊपर एक रो बन गई है, ठीक है, ऊपर एक जो है फिल्टर वाली रो बन गई है जिसमें सेलेक्ट ऑल है। हम सेलेक्ट ऑल नहीं कर, अभी हम करके देखेंगे फिल्टर। उसके बाद हम देखिए नेम ऑफ एम्प्लॉय, ये तो लिया है हमने। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है इसको अनसेलेक्ट कर दो, यहाँ से ये टिक मार्क करते और यहाँ से इसको लाकर यहाँ छोड़ देते। आइटम सोल्ड बाय हिम, तो यहाँ देखिए ये आइटम हम इसको लाकर भी छोड़ देते हैं। तो देखिए अब आप देखिए ध्यान से, जैसे सम दिख गया, सम दिख गया यानी कि जनवरी में कितना सोल्ड किया गया, जितने भी मंथ है उनमें सभी में सोल्ड दिख गया। अब ऊपर देखिए, आप ऊपर देखो फिल्टर में दो चीज़ें बन गई, क्योंकि हमने दो फील्ड को कहाँ लाकर छोड़े हैं, फिल्टर में। अब फिल्टर में लाकर छोड़े हैं, इसका मतलब है कि उनमें से हम फिल्टर चला सकते हैं। जैसे हम सेलेक्ट ऑल है, सेलेक्ट ऑल की जगह हम क्या कर देते हैं, जैसे ये देखिए अमित का रिकॉर्ड देखना है तो देखिए अमित बस का दिखेगा। अमित का जो रिकॉर्ड है वो जून में दिख रहा है, नब्बे आइटम सोल्ड किया गया। अब हम अमित के अलावा देखें तो अमित का जो है लेनोवो लैपटॉप उसके द्वारा बेचा गया है कि नहीं, ठीक है। तो ये देखिए अमित के द्वारा एलजी रेफ्रिजरेटर नहीं बेचा गया, ठीक है। उसके बाद ओप्पो स्मार्टफोन, ओप्पो सेलेक्ट करें तो देखिए ओप्पो उसके द्वारा बेचा गया है जून में, बाकी आइटम जो है अदर व्यक्तियों के द्वारा। तो डबल फिल्टर हम चला सकते हैं, एक तो हम नाम के अनुसार चला सकते हैं यानी एम्प्लॉय के अनुसार, दूसरा हम सोल्ड आइटम के अनुसार चला सकते हैं। तो चलिए फिल्टर हटा देते हैं। फिल्टर हटाने के लिए ऑल पे सेलेक्ट करो, ये देखिए सारे व्यक्तियों के यानी कि सारे जो आइटम है वो दिख गए, किससे रिलेटेड, ओप्पो स्मार्टफोन से रिलेटेड। और दूसरी चीज़ ऑल अगर करें यहाँ पे भी तो सारे रिकॉर्ड दिख जाएंगे हमको, सारे जो आइटम्स है उसके अनुसार। तो देखिए ये फिल्टर है, फिल्टर के अनुसार आप चला सकते हैं। क्वांटिटी देखिए यहाँ पे सम वाली वैल्यू में चली गई यानी कि टोटल करेगा। गिनकर दिखाना तो भी आप कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आप जो करोगे तो यहाँ देखिए आपको जो है वैल्यू फील्ड की जो सेटिंग है उससे चेंज कर सकते हैं, हालांकि ज़्यादा यहाँ लोड नहीं लेना आपको। उसके अलावा आपको कोई फील्ड हटाना तो यहाँ से देखिए उस पर डाउन एरो पर क्लिक करें, रिमूव फील्ड है, मूव अप डाउन ऐसे ऊपर नीचे आप कर सकते हो, ठीक है। किसके अनुसार, जो Pivot Table है उसके अनुसार। तो आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। तो Pivot Table का यूज़ किया कैसे किया जाता है, बहुत बड़े डेटा को छोटी जगह में व्यवस्थित तरीके से प्रदर्शित करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, Pivot Table का प्रयोग करते हैं। और Pivot Table दो प्रकार से हमने बनाकर देखें, एक तो रिकमेंडेड यानी कि जो डाटा है डाटा को खुद अपने अनुसार जो Excel है उसको कन्वर्ट कर देता है Pivot Table में, और दूसरा होता है Pivot Table जो कस्टमाइज होता है, यानी कि हमारी इच्छा अनुसार हम उसमें सेटअप जमा सकते हैं, किस प्रकार से हमको काम करना है, तो इसको बोला जाता है Pivot Table हमारे अनुसार, ठीक है। तो ये विभिन्न प्रकार की चीज़ें हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको इतनी ही चीज़ें थी, आपको एग्जाम में लिखने को आएगा तो आप इतनी चीज़ें कर सकते हैं, ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो आपके लिए भी कन्फ्यूज़न होगा, तो इसलिए ज़्यादा डिटेल में हमको नहीं जाना है। चलिए आगे की चीज़ें हम देखने वाले हैं। आगे की चीज़ें आपको दिख रही है Chart. Chart मतलब होता है ग्राफिकल वे में डाटा को प्रदर्शित करने की जो प्रोसेस होती है, ठीक है, उसको Chart बोला जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर हम लेते हैं, जैसे एक लेता हूँ मैं, जैसे कोई पॉपुलेशन है, हमारे देश में जो पॉपुलेशन है, कुछ भी उदाहरण ले सकते हैं आप, ठीक है। तो पॉपुलेशन किस फॉर्मेट में है, पॉपुलेशन है जैसे मान लीजिए यहाँ पे जो हिंदू हिंदू की अगर माने तो यहाँ पे हम साठ प्रतिशत या पचपन प्रतिशत उसको मान सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए ये डाटा एक्यूरेट नहीं है, आप अपनी इच्छा अनुसार ऐसा सेटअप जमा सकते हो, ठीक है। ये हम देख सकते हैं, इसको भी हम देख सकते हैं, ठीक है। कितने हो गए, पचपन और पंद्रह हो गए आपके सत्तर, और सत्तर और दस जो हो गए अस्सी, ठीक है। उसके अलावा अगर देखें तो और कोई आप देखें तो यहाँ अदर कर लीजिए, अदर बीस परसेंट, तो इस प्रकार से आप जो है दर्शा सकते हैं। जब मैं इस डाटा को सेलेक्ट करूंगा यहाँ पे तो इसमें Chart कैसा बनेगा, इसमें Chart कैसा बनेगा ये पता करने के लिए हमको पता चल यहाँ पे क्लिक करना पड़ता है। कहाँ पे, इंसर्ट में गए, Chart वाले ऑप्शन देखिए ग्रुप में गए और यहाँ रिकमेंडेड Chart में गए और यहाँ जाकर देखोगे तो आपको देखिए पाई Chart नजर आएगा। पाई Chart का मतलब होता है एक चक्र, चक्र मतलब चक्र में पूरा देखिए 360 डिग्री है, 360 डिग्री में कितने परसेंट क्या है सारी चीज़ यहाँ नजर आ रही। तो सिंपली हम देखिए यहाँ पे भी इसको भी बना सकते हैं, पर ये हमारे लिए आसान नहीं होगा समझने के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए पाई Chart होता है। तो सारे Chart देखेंगे हम प्रकार उसके। जैसे हम पाई Chart पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे साइड में एक Chart बनकर आ गया आपको इस डाटा पे। देखिए डाटा पे अगर चेंजेस होते हैं, जैसे मान लीजिए हम इसमें जो है चेंजेस करते हैं, जैसे इसको हम साठ कर देते हैं और यहाँ कर देते हैं हम पंद्रह, तो देखिए इसके अनुसार यहाँ चेंजेस हो रहा है। जब चेंजेस हो रहा है तो यहाँ देखिए हम देख सकते हैं हिंदू में कलर कौन सा है, मुस्लिम में, सिख में, जैन, अदर, इनमें सब में कलर यहाँ दर्शाया गया है। जैसे मैंने एम एस वर्ड में बताया था फॉर्मेट और डिज़ाइन नाम के जो टैब जुड़ जाते हैं इसमें, तो इनमें भी हम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। जैसे देखिए क्विक लेवल हम दर्शा सकते हैं, जैसे उसी में परसेंटेज यहाँ दर्शाना, तो देखिए अलग अलग प्रकार से यहाँ स्टाइल या लेआउट दी है, ठीक है। एलिमेंट ऐड कर सकते हैं Chart के, उसके बाद Chart का जो है कलर हम चेंज कर सकते हैं, उसकी स्टाइल चेंज कर सकते हैं यहाँ से। तो ये सारी चीज़ें आपकी नॉर्मल है जो कि हम पहले ही देख चुके हैं। स्विच कर सकते हैं डेटा का रो, हालांकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे डेटा को सिलेक्ट करना है तो डेटा यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए हमारा ऑलरेडी यहाँ डेटा है। Chart के टाइप को चेंज करना है तो देखिए Chart के टाइप विभिन्न प्रकार के आ गए हैं। हालांकि हम Chart के टाइप को चेंज तो कर देंगे, पर हमको ज़्यादा समझने योग्य ये जो Chart है इस डाटा पे यही Chart इंपॉर्टेंट माना जाता है। चलिए दूसरा एक Chart बनाकर देख लेते हैं ताकि आपको आसानी से और चीज़ें क्लियर हो जाए। जैसे मैंने बताया था, जैसे आपके पास में बहुत सारे मोबाइल होते हैं, ठीक है, और ये हमने देखिए ये नॉर्मली हमने तीन मोबाइल के नाम लिख दिए। उसके बाद हम लिख देते हैं यहाँ पे जैसे 2017 में कितनी सेल हुई इसकी, 2018 में, 2019 में, 2020 भी अभी एंड होने वाला तो उसका भी डाटा आप बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए कितने तीस प्रतिशत ये बिका, तीस ये मतलब 2000 उसमें, और ये चालीस प्रतिशत इसमें बिका, ठीक है। उसके बाद रेडमी की अगर बात करें तो रेडमी पहले जो है पचास प्रतिशत बिकता था टोटल जो सेलिंग है उसमें। उसके बाद यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आ गया, यहाँ तीस प्रतिशत आ गया, और यहाँ अगर बात करें तो यहाँ कितना आ गया, यहाँ ये अभी भी मतलब अच्छी उसमें है, तो यहाँ देखिए यहाँ बीस प्रतिशत कर सकते हैं। सैमसंग की अगर बात करें तो सैमसंग कितना था 2017 में, तो ये देखिए 20, उसके बाद यहाँ देखें तो यहाँ चालीस प्रतिशत, और यहाँ देखें तो यहाँ भी चालीस प्रतिशत। तो यहाँ हमने देखे देखिए टोटल सेलिंग देखे। अब इस डाटा पे हमको Chart का जो प्रकार है वो कैसा बनेगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, रिकमेंडेड Chart में जाएंगे। रिकमेंडेड Chart में देखेंगे तो कॉलम Chart हमको देखेगा, जिसमें क्लस्टर्ड कॉलम Chart हमको यहाँ पे नजर आता है। तो देखिए यहाँ पे हम किसी भी प्रकार का कॉलम Chart सेलेक्ट कर सकते हैं जैसे भी आपको चाहिए। तो हम पहला ऑप्शन को प्रेफर करेंगे, उसके बाद ओके करेंगे। ओके जैसे करोगे तो आपको कॉलम Chart यहाँ बनकर नजर आया है। कौन सा, हमारा जो डाटा है दूसरे प्रकार का। तो आप डाटा जिस भी प्रकार का बनाओगे उसमें आप रिकमेंडेड जो Chart है उस ऑप्शन का प्रयोग करोगे तो आपको सारे जो Chart के जो रिकमेंडेड Chart है वो आपको वहाँ पे नजर आ जाएंगे। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे 2017 में देखिए यहाँ पे 2017 का जो कलर है ये ब्लू दिख रहा है, 2018 कलर ऑरेंज दिख रहा है और ग्रे कलर दिख रहा है 2019 का। तो रियलमी यहाँ नजर आ रहा है, देखिए सबसे ज़्यादा बिका कहाँ पे 2019 में। और जो रेड रेडमी है, रेडमी सबसे ज़्यादा कहाँ बिका 2017 में। उसके बाद सैमसंग जो है सबसे ज़्यादा कहाँ बिका 2018 में बिका, 2019 में। तो Chart बनाने का मतलब क्या है, देखिए जो डाटा हम नॉर्मली लिख देते हैं इबारत के फॉर्म में उसको समझना बहुत कठिन होता है। उसको समझने में आसानी आसान बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसको Chart के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो Chart के फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हमने देखें कैसे करते हैं। दूसरी बात, जब हमने यहाँ देखिए रिकमेंडेड तो ये हमको बताता है, पर हम अपने अनुसार भी यहाँ Chart बना सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ साइड में आपको विभिन्न प्रकार के Chart का ऑप्शन नजर आ रहा है, पर हम इनमें ना जाएं तो हम देखिए रिकमेंडेड में गए। रिकमेंडेड में आपको दो टैब नजर आ रही है, देखिए एक तो रिकमेंडेड Chart और दूसरा है ऑल Chart. तो ऑल Chart में आपको सारे Chart के ऑप्शन नजर आ रहे हैं। देखिए प्रकार जो है, जैसे लाइन Chart है, pie chart, bar chart, area, X Y, scatter chart जिसे बोलते हैं। उसके बाद मैप है, मैप के बाद हम देख सकते हैं स्टॉक है, सरफेस है, रडार है, बहुत सारे। तो इन सभी के नाम आपको दो तीन बार पढ़ना है, लिख कर देख लेना है, ताकि आपके दिमाग में एक पिक्चर क्रिएट हो जाए कि Chart कितने प्रकार के होते हैं। हालांकि सभी को बनाना नहीं पूछा जाएगा, पूछा जाएगा सिर्फ जैसे एक Chart को, Chart को बनाने की प्रोसेस बताइए, तो आपको कॉलम Chart बनना चाहिए, पाई Chart बनना चाहिए। दो Chart आपको बन गए ऑलरेडी, तो आप जो है यहाँ पे इस क्वेश्चन को आसानी से हल कर सकते हैं। इस डायलॉग बॉक्स को बनाना जरूरी है अगर आप एग्जाम में जो है इसका आंसर लिख रहे हो तो। तो यहाँ आपको ध्यान देना है।
जो कॉलम Chart है वो हमने बनाना देखे, देखिए कॉलम Chart इससे बनेगा तो हम इस प्रकार का भी बना सकते हैं और इस प्रकार का भी, ठीक है। ओके करेंगे तो फिर से हमारा जो Chart बन गया। हम इस प्रकार से यहाँ डाटा को फॉर्मेट भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ हम यहाँ देख सकते हैं। अच्छा, इसमें जो है डेटा रो और कॉलम में कन्वर्ट हो जाता है, कैसे? देखिए यहाँ पे देखिए रियलमी, रेडमी और जो सैमसंग है यहाँ लिखे हैं। अगर हम स्विच करते हैं तो स्विच करते हैं, देखिए रियलमी रेडमी ऊपर आ गया है और नीचे आपका एयर आ गया है। तो इस प्रकार आप स्विच कर सकते हैं कॉलम और रो में, कॉलम और रो में। उसके बाद सेलेक्ट करोगे डेटा के रेंज को तो देखिए सेलेक्ट डेटा की रेंज यहाँ सेलेक्ट हो जाती है, वो हम ऑलरेडी यहाँ से कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ हमने देखे हैं Chart के बारे में। दूसरी चीज़ हमने देखे हैं Pivot Table, और यहाँ देखिए हम एक बार फिर से देख लेते हैं। Pivot Table देखे हैं बना बनाए, यानी कि जो Excel है वो क्या प्रेफर करता है, क्या सजेशन देता है, उसके अनुसार रिकमेंडेड Pivot Table देखा। दूसरी चीज़ हमने देखे हमारे अनुसार Pivot Table बनाना। फिर उसके बाद हमने Chart बनाना देखे, Chart में हमने रिकमेंडेड यानी कि किस प्रकार का Chart बनेगा जो डेटा उपलब्ध है उसमें, और अगर हमको हमारी इच्छा अनुसार बनाना तो हम यहीं से जाएंगे। जैसे मान लो हमने ये डेटा सेलेक्ट करे, डेटा सेलेक्ट करके हम यहाँ पे जाएंगे, ऑल Chart में जाएंगे, हम जो Chart बनाना चाहते हैं उस Chart की कैटेगरी को सेलेक्ट करके उसके अंदर जो भी सब कैटेगरी है उसमें जाएंगे और उसको क्लिक करके हम ओके बटन पर क्लिक करेंगे। बाद में हमने फॉर्मेटिंग करना देखे, जो कि डिज़ाइन टैब में आपको दिखता है और एक फॉर्मेट टैब में भी। फॉर्मेट टैब ऑलरेडी देखिए यहाँ पे आपके लिए कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन नहीं है, डिज़ाइन टैब आपके लिए कुछ अलग था। तो यहाँ से देखिए कोई लेआउट आप ऐड कर सकते हो, जो भी डेटा है देखिए डेटा साथ में ऐड कर सकते हैं नीचे। तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ नज़र आती है किसके अंतर्गत, Chart के अंतर्गत। तो देखिए यहाँ हमारी दोनों चीज़ें यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। और कुछ चीज़ें और बता देता हूँ आपको मैं, ताकि जो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाए। जैसे लिंक है, तो लिंक आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, जो एम एस वर्ड है उसमें लिंक का क्वेश्चन आएगा, पर फिर भी यहाँ पे हम क्लिक करें तो कंट्रोल प्लस के यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। जैसे मैं बुक वन यहाँ पे ओके कर देता हूँ, तो देखिए बुक वन का जो है यहाँ पे क्या आ गया है, देखिए लिंक आ गई है। लिंक आ गई मतलब आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे, यहाँ देखिए इस पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा, जैसे एम एस वर्ड की बात करें तो वहाँ हम कंट्रोल के साथ क्लिक करते थे, यहाँ नॉर्मली आप क्लिक करोगे और येस करोगे तो येस करने के बाद आपकी सीट यहाँ ओपन हो जाएगी जो हमने बुक वन में बनाए थे। तो आप समझ गए होंगे, ठीक है, तो किस प्रकार वो ओपन होती है। उसके बाद हम देखिए यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स में काम कर सकते हैं, हेडर एंड फुटर में काम कर सकते हैं। हेडर एंड फुटर में काम करना जब मैं सीट डिज़ाइन करना बताऊंगा या फिर आपको व्यू टैब समझाऊंगा तो वहाँ डिटेल में बताऊंगा, ठीक है, तो काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा। वर्ड आर्ट का प्रयोग कर सकते हैं, जो बनी बनाई स्टाइल होती है, सिग्नेचर ऑब्जेक्ट ये हमारे काम के नहीं होते, ऑब्जेक्ट तो होता है अदर एप्लीकेशन की कोई फाइल है हम यहाँ ला सकते हैं काम करने के लिए। सिम्बॉल में इक्वेशन का आप प्रयोग कर सकते हैं, जो कि आप मैथमेटिक्स से रिलेटेड कोई फार्मूला फंक्शन जो भी आप लगा रहे हो, इक्वेशन लिख रहे हो वो। उसके अलावा आप सिम्बॉल्स का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि आप कीबोर्ड में देखने को नहीं मिलता, वो आप सिम्बॉल से उसका प्रयोग कर सकते हो। तो I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। तो हम यहाँ पे देखें हमारी इंसर्ट टैब यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। उसके बाद हम पेज लेआउट में देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट ऑप्शन और अदर हमारे जो है चलेंगे। ज़्यादा टाइम हमको लगने वाला फार्मूला में, ताकि क्योंकि वो जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Excel का एक प्रकार से हार्ट कहलाता है फार्मूला, फार्मूला या फंक्शन। तो ये सारी चीज़ हम वहाँ पे देखने वाले हैं। तो I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। अगर किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, मैं अगले जो भी क्लास आएगी उसमें आपको सबसे शुरुआत में उस डाउट को क्लियर कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।